दोस्तों, मेरा नाम Dhananjai है और इस वीडियो में मैं आप लोग को आज बताने वाला हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग छोटी सी बात है। छोटी सी बात इसलिए क्योंकि हम लोग रोज दो चार होते हैं जब भी हम प्रॉपर्टी खरीदने जाते हैं, जब भी हम कोई चीज़ रेंटिंग के लिए जाते हैं या इससे रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, you know office के लिए, personal हाउस के लिए, रेंट के लिए, या फिर हम परचेस करने जाते हैं प्रॉपर्टी, चाहे वो लैंड हो, चाहे वो फ्लैट हो, चाहे वो डुप्लेक्स हो, चाहे वो कमर्शियल प्रॉपर्टी हो। कई बार हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हम डायरेक्टली जो सेलर है उससे अप्रोच करके, नेगोशिएट करके अपनी जो BROKERAGE कॉस्ट है उसको बचा लें। तो क्या BROKERAGE कॉस्ट को बचाना हमारे लिए सही होता है? और कई कई बार आपने देखा होगा कि कई लोग बाईपास कर जाते हैं, BROKERAGE ने इंट्रोड्यूस करा दिया ओनर के साथ, तो फिर डायरेक्ट नेगोशिएशन ओनर से करने लगते हैं। ऐसा भी कुछ केसेस होते हैं। तो ये इस पे थोड़ा सा डिस्कशन आज करेंगे क्योंकि ये सब डेली इनकाउंटर वाली बात है। सभी ना सभी लोग कभी ना कभी अपनी लाइफ में इसको एनकाउंटर किए होंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरा रिक्वेस्ट होगा, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। बहुत सारी ऐसी सिमिलर वीडियोस आपको Finance से रिलेटेड या अच्छे डिसीजन कैसे लें उससे रिलेटेड इस चैनल पे मिलेगा। तो चलिए, आपके पास भी कई बार सिचुएशन आया होगा जिसमें आप एक मकान खरीदने के लिए जाते हैं और उसके बाद आपको लगता है कि यार अननेसेसरी मैं एक दो परसेंट इस ब्रोकर को दूंगा। सपोज करो एक करोड़ का मकान है तो आपका एक दो लाख उसी में चला गया। कई कई बार आपको ये भारी अमाउंट लगने लगता है कि यार इतना पैसा मैं दे रहा हूँ, डायरेक्ट अगर नेगोशिएशन कर लेता तो मैं ज़्यादा फायदे में रहता। बट मेरे दोस्त, यहाँ पे हम मोस्ट ऑफ द टाइम गलती करते हैं। कई बार नो BROKERAGE से रिलेटेड वेबसाइट्स भी आ गई हैं कि आपको BROKERAGE देना ही नहीं पड़ेगा। मेरा मानना है कि मोस्ट ऑफ द केसेस में, बिकॉज आज मैं इसके फायदे और इसके थोड़े से जो नुकसान है वो भी बताऊंगा, but in most of the cases में ब्रोकर को इन्वॉल्व करना आपके लिए फायदे का सौदा होता है और इसको मैं कई तरीके से प्रूव कर सकता हूं। पहला जो सबसे बढ़िया तरीका ये होता है कि नेगोशिएशन में आपको हेल्प मिलती है। आप कई बार डायरेक्ट आपका स्टेटस अगर बड़ा हो गया, आप नोन है पर्सन है, तो कई बार आप नेगोशिएशन बहुत अच्छे से नहीं कर सकते। कई बार जान पहचान निकल आती है किसके साथ, जो सेल कर रहा होता है, तो एक अच्छा सा बाइंडिंग बन जाता है और आप संकोच में आ जाते हो और उसके चक्कर में काफ़ी पैसे लूज करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ब्रोकर इन्वॉल्व रहेगा तो आप डायरेक्टली हम जो बेचने वाला है, सेलर है, उसके साथ आप नेगोशिएट, आप बात ही नहीं करिए। आप ब्रोकर को बता दीजिए, भाई this property what I believe is this much of worth, मैं यही दे सकता हूँ। दूसरा आप ये बोल सकते हो मेरे पास है ही नहीं यार, मेरा जो अरेंजमेंट है, मेरा जो बजट है वो इतना ही है।
अब उस ब्रोकर का काम होगा कि दूसरी पार्टी से नेगोशिएट करे, बिकॉज़ ब्रोकर तो दोनों की हेल्प, दोनों के बेसिकली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए होता है और एक कॉमन कंक्लूजन पे लाने के लिए होता है। अब क्या होगा कि ब्रोकर को तो वन परसेंट या two percent whatever the amount is set वो उनको मिलना है और दोनों तरफ से मिलना है, तो वो किसी भी हाल में डील को हटाने नहीं देना चाहते, क्लोज कर देना चाहते हैं। तो इससे वो वहाँ दूसरी पार्टी को नेगोशिएट करेंगे, मार्केट की सिमिलर सिचुएशंस को बताएँगे और कोशिश करेंगे कि वह डील क्लोज हो जाए उसी अमाउंट के आसपास। तो एक बेनिफिट ये हो गया कि नेगोशिएशन आप हार्ड कोर नेगोशिएशन कर सकते हो with the help of broker, जो आप डायरेक्ट नहीं कर सकते। दूसरी बात, कई बार आपने कोई प्रॉपर्टी फाइनल कर दी, फाइनल करने के बाद आपको पता चला यार मैंने तो ज़्यादा में फाइनल कर दी, बिकॉज सराउंडिंग रेट्स तो कम है, मैंने पाँच परसेंट, दो परसेंट, एक percent, point five percent whatever ज़्यादा कर दिया। फिर आप ब्रोकर से बोल सकते हो भाई this property is not up to that worth, मैं इस पे बैक कर रहा हूँ और if you can arrange this property in this amount तो मैं इसको ले लूंगा। इस केस में भी ब्रोकर ही आपका हेल्प करेगा। डायरेक्ट जाएँगे तो आपकी इमेज पे डेंट आएगा और आपके साथ थोड़ा बहुत हॉट टॉक भी हो सकता है, बट ब्रोकर वहां पे ये जो बातें हैं उसको मिटिगेट करेगा, उसको कूल डाउन करेगा और आपके पास एक बेस्ट सॉल्यूशन लेके आएगा। दूसरी बात, ब्रोकर को इन्वॉल्व करने से आप कभी भी ओवर बजटिंग में नहीं जाते हो। आप उसको बता देते हो मेरा बजट ये है और मुझे इसी बजट में प्रॉपर्टी दिखाओ। मे बी आपको एक प्रॉपर्टी बहुत अच्छी लगी और आपने उसके उस पर डिस्कशन शुरू कर दिया, बट हो सकता है ब्रोकर आपको चार छः और ऐसी प्रॉपर्टीज बताए जो आपको इवेंचुअली कुछ सर्वे करने के बाद बेटर लगने लगा इन मेनी प्रॉस्पेक्ट्स। तो ब्रोकर को इन्वॉल्व करना यहाँ भी फायदेमंद होता है क्योंकि वो उस बजट में कई ऑप्शन आपको दे देता है, क्योंकि उनका काम ही वही है। आप तो सर्च करोगे, टाइम निकाल के ढूंढोगे, बट वो आपको सिमिलर प्रॉपर्टीज वहां पे उस रेट में, उससे नीचे रेट में, उससे थोड़ा ऊपर रेट में आपको दे देंगे। दूसरी बात, ब्रोकर को, आ, को इन्वॉल्व करने से आपको कुछ और अच्छी बातें जैसे फायदे मिलेंगे। जैसे कि आपने एक डील किया और डील आपने सेटल किया कि सिक्स मंथ्स में या थ्री मंथ्स में या टू मंथ्स में हम ये पूरा पेमेंट करके रजिस्ट्री करा लेंगे। अब आपके पास पैसे की प्रॉब्लम आ गई। So broker will help you to extend the lease period, दो एग्रीमेंट पीरियड, क्योंकि आप डायरेक्ट बोलोगे तो खुद आपको बुरा लगेगा और हो सकता है कि आपके साथ थोड़ा रिलेशन भी गड़बड़ होने लगे। तो ऐसे केसेस में ब्रोकर ही आपको हेल्प करके वो अमाउंट, वो डेट को एक्सटेंड करके देगा, जो आसान हो जाएगा आपके लिए। ब्रोकर रजिस्ट्री के टाइम में एक विटनेस भी बन जाता है।
ब्रोकर दूसरी पार्टी के लिए भी काम करता है, आपके लिए भी काम करता है। सो कोई भी चीज़ बोलना हो, डिस्कस करना हो तो आपको सीधे सामने वाले को फ़ोन नहीं कर लगाना पड़ेगा और यहाँ पे आपको लगेगा कि यार ये तो इसको तो मैं इसी बात के लिए पे कर रहा हूँ। सो एनी टाइम एनी वे जो भी बोलना चाहें आप बोल सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ और ऐड कर दूँ, जितना अमाउंट आप ब्रोकर को देते हो लगभग उतना वो फ़ायदा करके दे देता है। अब ब्रोकर को इंक्लूड करने से नुकसान क्या हो सकता है? पॉसिबल कि ब्रोकर को हर हाल में डील करानी है क्योंकि उसे तो फ़ायदा होता है। तो ब्रोकर जनरली देखने को मिलता है आपके बजट से आपको ऊपर उठा देगा। आपने बोला मेरा पचास लाख का बजट है तो पचपन पचपन तक ही डील कराएगा वो। आपने बोला पचास लाख से साठ लाख का मेरा बजट है तो साठ प्लस वो मान के चलता है। सिमिलरली अगर आप सेलर हैं और आपने बोला मुझे एक करोड़ में इसको बेचना है तो वो नब्बे तक भी मान के चलता है कि यार जब पैसे लेके पार्टी बैठेगी टेबल पे तो डील इतने में भी हो जाएगा। तो वहाँ पे थोड़ा बहुत प्लस और माइनस आप मेंटली मान के चलिए, ब्रोकर आपका करवाएगा ही करवाएगा। दूसरी बात, ब्रोकर कई कई बार कुछ चीज़ें हाइड कर जाते हैं बिकॉज उन्हें सेल करना है, उन्हें वो जो डील है वो पक्की करानी है, because to get the money out of the deal ये उनका मेन टारगेट होता है। तो कई कई बार छोटी मोटी चीज़ें वो हाइड कर जाते हैं या वो साइलेंट हो जाते हैं उसके बारे में। So in that case you need to be perfect in terms of checking all the terms, checking all the you know municipal corporation things, नगर निगम पे जो रिलेटेड चीज़ें होती हैं, uh, जो उसके अप्रूवल्स हैं गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ से, रेरा रजिस्ट्रेशन वगैरह, ये सारी चीज़ आपको करानी होगी। अदरवाइज़ थोड़ा बहुत वो मुझे लगता है हाइड करते हैं, थोड़ा सा ओवर बजटिंग या आपको कम पैसे दिलवाएंगे, ये भी हो सकता है। But rest of the things, क्योंकि अल्टीमेट डिसीजन देखो आपको ही करना है, तो आप एक स्टिक हो जाओ बजट पे, तो आपको ज़्यादा ऐसा नहीं कर लेंगे ज़बरदस्ती कर लिया। बट येस, ये एक छोटा सा नेगेटिव है, बट रेस्ट पॉजिटिव है। मैं अपनी तरफ से कंप्लीटली एग्री करता हूँ कि हमें ब्रोकर को इंक्लूड करना चाहिए और मैं अपनी किसी भी डीलिंग में कभी भी डायरेक्ट डीलिंग करता ही नहीं। So I hope this video will help you in making decision for such purchasing and all and involving a broker in it. So thank you very much. Bye bye. Take care.